भाइयों और बहनों, भारत भक्ति देश की आजादी और देश की विकास यात्रा में हमारी नारी शक्ति की महत्वपूर्ण भूमिका रही है। ओडिशा की भूमिका तो इस मामले में और भी अग्रणी रही है। ये तो वो जगह है जहां देवी सुभद्रा के रथ को माताएं और बहनें खींचती है। महिलाओं द्वारा देवी सुभद्रा के रथ को खींचने की परंपरा बारीपदा से ही शुरू हुई है। ये महिला सशक्तिकरण, सम्मान और स्वाभिमान का प्रतीक है। नारी सशक्तिकरण का जो काम ओडिशा सदियों से करता रहा है, उसको और मजबूती बीते साढ़े चार वर्ष से केंद्र सरकार देने में जुटी है। आपने कल ही संसद में देखा होगा, देश की पहली महिला रक्षा मंत्री ने अपनी कुशलता से, अपने सामर्थ्य से, रक्षा जैसे महत्वपूर्ण विषय की गहराई से और अपने भीतर की सच्चाई को कुशलता के साथ देश के लोकतंत्र के मंदिर संसद में स्थापित कर दिया। मैं देश की रक्षा मंत्री निर्मला जी को बहुत बहुत बधाई देता हूं। देश की आंखों में धूल झोंकने वालों की नीयत को, देश की सुरक्षा से खिलवाड़ करने वालों की राजनीति को, अपने मनोरंजन के लिए पवित्र संसद का इस्तेमाल करने वालों के बचपने को रक्षा मंत्री निर्मला जी ने देश के सामने उजागर कर दिया है। साथियों, 2004 से लेकर 2014 के बीच कैसे देश की सेना को कमजोर करने की साजिश रची गई, अब ये देश देख भी रहा है और उसकी हर बारीकी को समझ भी रहा है। अब जब हमारी सरकार उनके साजिश के जाल से देश की सेनाओं को बाहर निकाल रही है, तो हम उनको कांटे की तरह चुभने लगे हैं, हम उनको खटकने लगे हैं।
ये किसी भी कीमत पर चौकीदार को रास्ते से हटा देना चाहते हैं। चोरों की जमात कहीं पर भी सोसाइटी होगी, फ्लैट होंगे, कारखाना होगा, मोहल्ला होगा, चोरों की लोग सबसे पहले चौकीदार को हटाने का ही षड्यंत्र करते हैं। जब तक चौकीदार है चोरों की दाल गलती नहीं है। भाई और बहनों, इनको ये साफ गोई, ये सच्चाई इसलिए भी खटक रही है क्योंकि इनके राज खुल रहे हैं। कल ही अखबारों में एक रिपोर्ट आई है, हेलीकॉप्टर घोटाले का बिचौलिया, कांग्रेस के करप्शन का राजदार मिशेल, जिसको विदेश से यहां लाया गया है, उसकी एक चिट्ठी से खुलासा हुआ है। खुलासा ये हुआ है, इस राजदार की कांग्रेस के टॉप के नेताओं, मंत्रियों से गहरी पहचान थी, उठ बैठ थी। प्रधानमंत्री कार्यालय में कौन सी फाइल कहां जा रही है, इसकी उसको पल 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 प्रति पल की जानकारी रहती थी। संभवतः जितनी जानकारी खुद प्रधानमंत्री को नहीं होती थी, उससे भी ज्यादा जानकारी उस जमाने में बिचौलियों को रखा करती थी। इतना ही नहीं, कैबिनेट कमेटी ऑन सिक्योरिटी, जो देश की सेना, देश की सुरक्षा, देश के लिए अस्त्र शस्त्र खरीदने पर फैसला लेती है, उसकी बैठकों की भी पूरी जानकारी उस तक पहुंचती थी। इसी जानकारी को वो विदेशों तक पहुंचाता था। हेलीकॉप्टर की खरीद को लेकर तब कौन सा मंत्री क्या फैसले ले रहा था, उसकी पूरी जानकारी वो विदेश भेज रहा था। साथियों, समझ नहीं आता कि कांग्रेस ने सरकार चलाई है या अपने मिशेल मामा का दरबार चलाया है।
मैं आज स्पष्ट कहना चाहता हूं, देश के बजाय बिचौलियों के हितों की रक्षा में जिस जिसकी भूमिका रही है उनका पूरा हिसाब जांच एजेंसियां करेगी, देश की जनता करेगी।